लेट 1990s के बाद में भारतीय रेलवेज में राजधानी, शताब्दी, इन जैसे प्रीमियम ट्रेन का चलन बढ़ने लगा था और कई सारे लोग इनका इस्तेमाल करने लगे थे बहुत रेगुलरली, जिसके कारण डिमांड इनकी बढ़ रही थी। लेकिन जो लोकोमोटिव्स इन ट्रेन को खींचा करते थे वो कोई खास रिलायबल थे नहीं, कई बार वो बंद पड़ जाते, ना वो स्पीड को मेंटेन कर पाते और बहुत ज़्यादा इनएफिशिएंट थे। इसके लिए लेट 1990 से indian railways को भी ये महसूस होने लगा कि उनको कोई ऐसे locomotive की ज़रूरत है जो कि राजधानी, शताब्दी और इन्हीं जैसे दूसरे प्रीमियम ट्रेन्स के अंदर लगाया जा सके। और इसीलिए काम शुरू हुआ देश के एक ऐसे locomotive को बनाने के लिए जो स्पेसिफिकली प्रीमियम ट्रेन्स को होल्ड करने के लिए बनाया जा रहा था। और ये जो कोशिश थी उसका आउटकम था WAP7 locomotive, जो आज indian railways का सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल locomotive है और one of the most manufactured भी। indian railways के मॉडर्नाइजेशन के अंदर WAP7 का बहुत बड़ा रोल रहा है और आज भी बहुत बड़ी संख्या में CLW Varanasi इन locomotive को बनाती है। तो क्या है इस locomotive की कहानी और क्या खासियत है इस locomotive की, इसी के बारे में आज हम जानेंगे। तो दोस्तों, जब इस locomotives के डेवलपमेंट की शुरुआत होनी थी 1990s में, तब ज़रूरत india को ऐसे इंटरनेशनल पार्टनर्स की थी जो एक्चुअल में एक्सपर्टीज़ रखते हो ऐसे कोई locomotives के डेवलपमेंट के लिए। और इसके लिए ABB, सीमेंस और एल्स्टॉम इन कंपनीज की मदद ली गई इस locomotive के डिज़ाइन प्रोसेस के लिए। WAP7 के पहले जो अच्छे locomotives indian railways में होते थे इलेक्ट्रिक वेरिएंट के, वो थे WAP4 जैसे, लेकिन उनमें भी कई दिक्कतें थी। तो WAP7 को इनमें से एक बेहतर मॉडिफाइड वर्जन के तौर पर बनाने का डिसीजन लिया गया और जो मेन एम्स इसके लिए रखे गए थे वो थे advance features, technologies, high speed operations को लंबे समय तक मेंटेन करना और परफॉर्मेंस को इंप्रूव करना। और इसके लिए डिजाइनिंग इन कंपनीज ने मिलकर की indian railways के साथ में और एक प्रोटोटाइप बना दिया साल 2000 में। अब क्योंकि ये एक ब्रांड न्यू locomotive था तो इसकी बहुत ज़्यादा टेस्टिंग की जानी थी और इसको इंटरनली बहुत ज़्यादा टेस्ट करने के बाद में डिप्लॉय किया गया दिल्ली हावड़ा और दिल्ली मुंबई कॉरिडोर्स के ऊपर, जो कि ऐसे कॉरिडोर्स थे जहाँ पर पैसेंजर डिमांड बढ़ रही थी और प्रीमियम ट्रेन जनरली इन डिमांड्स पे अच्छे खासे ऑक्यूपेंसी के साथ में चलती थी। धीरे धीरे जब समय गुजरा तो मालूम पड़ा ये ट्रेन ना सिर्फ रोबस्ट है अपने डिज़ाइन के अंदर, लेकिन इसका परफॉर्मेंस भी बहुत पावरफुल है। ये स्मूथ ऑपरेशंस मेंटेन कर सकता है, एक्सेलरेशन इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी है। लेकिन जो सबसे बड़ा बेनिफिट इस locomotive का रेलवेज को निकल के आ रहा था वो थी इसकी एफिशिएंसी। ये देश का पहला ऐसा मेड locomotive था जिसके अंदर एफिशिएंट रीजनरेटिव ब्रेकिंग का इस्तेमाल किया गया था। और रीजनरेटिव ब्रेकिंग दो फायदे दिला रहा था। पहली बात, ये ब्रेकिंग मैग्नेटिकली होती है जिसके वजह से ब्रेकिंग स्मूथ हो गई। और दूसरी बात, क्योंकि ये बिजली रीजनरेटिव ब्रेकिंग से बनाता था तो ये रिटर्न भेज देता था ग्रिड को और अप्रॉक्सीमेटली 15 टू 20 परसेंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो ये अंदर लेता था उसको रिटर्न कर देता था, जिसकी वजह से ये दूसरे उस समय में प्रेजेंट locomotive से काफ़ी ज़्यादा सस्ते में चल सकता था। और इसकी वजह से indian railways ने इसकी प्रोडक्शन को रैंप अप करने का डिसीजन लिया और जिम्मेदारी मिली चितरंजन locomotive वर्क्स को। और इन्होंने इसे बनाकर धीरे धीरे रेलवे के कई सारे अलग अलग जोन्स को बांटना शुरू किया और आज के डेट में मोर देन 600 WAP7 India के अंदर ऑपरेशनल है और कई सारे बन भी रहे हैं। अब जान लेते हैं कि ये जो WAP7 locomotives है इसके कौन से ऐसे खास फीचर्स थे जिसने इसको इतना ज़्यादा केपेबल और सक्सेसफुल बनाया। तो पहले थे हाई स्पीड ऑपरेशंस। ये डिज़ाइन है 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कंटिन्यूसली चलने के लिए और इसकी वजह से ये one of the fastest electric locomotives बन जाता है देश के अंदर का। ये देश का इनिशियल locomotive था जहां पर micro processor based control system का इस्तेमाल किया गया था, जो कि एक एडवांस कंट्रोल सिस्टम यूज़ करता था। यानी बेसिकली जो ट्रैक्शन है या ट्रेन को चलाने के लिए आगे बढ़ाने के लिए जो एनर्जी यूज़ होती है, ब्रेकिंग, डायग्नोस्टिक्स, ये सब कंप्यूटर कंट्रोल था। इसके पहले कई सारे जो एल्को लोकोमोटिव्स थे, दूसरे electric locomotives थे, उनमें दिक्कत ये थी कि कुछ कुछ कंट्रोल्स मैनुअल हुआ करते थे जो कि कंप्यूटर ऑपरेटेड और फीडबैक बेस्ड नहीं थे, जिसकी वजह से कंट्रोल्स के अंदर कोई दिक्कत अगर आती थी तो ओवरऑल पूरे के पूरे locomotive के परफॉर्मेंस पे इफेक्ट होता था। लेकिन WAP7 कंप्यूटर कंट्रोल होने की वजह से ये रिलायबिलिटी और अपने कंट्रोल्स के द्वारा दिया जाने वाला फीडबैक लंबे समय तक मेंटेन करता था। इसके बाद में जो one of the biggest benefit WAP7 का था वो था इसका किसी भी वेदर कंडीशन में चलना। Extreme heat, heavy rain, cold climates, कहीं पर भी ये चल सकता था और रिगरस टेस्टिंग एंड यूजेज के दौरान ये चीज़ प्रूव भी हुई। दूसरा इसके बाद था स्ट्रीमलाइन डिजाइन। एरोडायनेमिक और स्ट्रीमलाइन डिजाइन होने की वजह से एयर रेजिस्टेंस WAP7 में कम था और इसके वजह से हाई स्पीड की जो इसकी कैपेबिलिटीज थी उसको मदद मिलती थी। नेक्स्ट बेनिफिट था इंप्रूव्ड सस्पेंशन। WAP7 locomotives के अंदर एक बेहतर तरीके का साइड डैम्पर्ड सस्पेंशन भी लगाया गया था, जिसकी वजह से ये एक locomotive के तौर पर बेहतर राइड क्वालिटी बना सकता था और इसकी वजह से जो पीछे कोचेस लगी होती है उनके पैसेंजर कंफर्ट को भी हेल्प करता था, स्पेशली हाई स्पीड्स के ऊपर। नेक्स्ट था मल्टीपल ट्रेन कंट्रोल सिस्टम्स। ये locomotive एक ऐसे सिस्टम से लैस था जो कि देश भर के अंदर चल रहे जितने अलग अलग टाइप के ट्रेन्स थे उनके कंट्रोल सिस्टम्स के साथ में डायरेक्टली लिंक हो सकता था, जिसकी वजह से बिना ज़्यादा मॉडिफिकेशन के, बिना ज़्यादा चेंजेस किए हुए इस locomotive को किसी भी ट्रेन सेट के अंदर लगाया जा सकता था, चाहे वो राजधानी कोचेज हो, आईसीएफ कोचेज हो या शताब्दी कोचेस। इसके बाद में अगर करंट डेवलपमेंट की बात करें WAP7 की, तो इसकी परफॉर्मेंस को बीच बीच में कई सारे वर्जन्स के अंदर इंप्रूव किया गया, एफिशिएंसी, रिलायबिलिटी को बढ़ाया गया और कई टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट किए गए हैं सिस्टम के रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से। इसके अलावा ये ट्रेन धीरे धीरे लैंडमार्क बन गया देश की सारी प्रीमियम ट्रेन खींचने के लिए, चाहे वो राजधानी हो, शताब्दी हो, दुरंतो एक्सप्रेस हो या दूसरी पैसेंजर ट्रेन, इनफैक्ट कई बार अल्ट्रा प्रीमियम ट्रेन भी। और इसलिए आज भी जो CLW की वर्कशॉप है वो बहुत बड़ी संख्या के अंदर ये लोकोमोटिव्स बनाती है। और ये थी कहानी हमारे देश के अंदर आज तक बने हुए सबसे सक्सेसफुल electric locomotive की। तो आपको ये वीडियो देख के अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना और मिलेंगे अगले वीडियो में।